सात्यों आप एक printer खरीदने जा रहे हैं एक ink tank color printer तो कौन सा printer ले इसके लिए मैं suggest करूँगा आपको क्योंकि मैंने एक printer लिया है Canon 2010 तो ये printer मैंने क्यों लिया आपको ये printer लेना चीए या नहीं लेना चीए ये पूरी जानकारी मैं आपको बताऊँगा हम इस printer को सबसे पहले unbox करेंगे फिर इसका मैं review करूँगा इसकी complete installation मैं आपको बताऊँगा और इसकी सारी specs भी आपको बताऊँगा कि इसमें क्या-क्या facility है किस परकार आप इसको use करें कैसे इसकी life आप बढ़ा सकते हैं ये सारा जानेंगे इस वीडियो में तुछ में तक बने रिग नमस्कार साथियो मेरा नाम है मनुष्ट कुमार और आप देख रहे हैं अपना टेकनिकल चेनल कम्प्यूटर गुरुजी सब्सक्राइब कीजिए कम्प्यूटर गुरुजी चैनल को और टेकनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकोन को दबाईए तो पहला काम तो करते हैं इसको अन्बोक्स करने का फटा-फट मैं इसको अन्बोक्स कर लेता हूँ तो सबसे पहले तो इसके अंदर एक ये पैकेट निकला है जिसके अंदर एक इसकी इंस्टॉलेशन सीडी है और खुछ इसकी इंस्ट्रेक्शन और इसकी इंस्टॉलेशन गाइड दी गई है इसकी मेरे को जरूद नहीं है आप इसकी मदद ले सकते हैं लेगिन ये वीडियो देखने के बाद आपको भी शायद इनकी जरूद नहीं पड़ेज़र इसके बाद इसमें कुश केबल Зान्ज इसके अंदर डेटकेबल है एक पावर केबल हमको मिल रही है यहां पर बस इसके मामले में तो यह ही है बाकी दो कार्ट्रेज है और इंग की बोटल इसके साथ आपको मिलती है चलो फिलाल तो इनको एक साइड में रख लेते और प्रिंटर को भार निकालते है इसके सारे बटन इसमें टोप में उपर राइट साइड में दिये गए जिसमें आपको पहले पावर का मिल रहा है फिर एरर सैटिंग्स का बटन यहां पर मिल रहा है डिस्पले भी इसकी काफी अच्छी दी गई है इसमें आप प्रिंट कोपी लेंगे तो पलस कितने आपने क कोपी निकालने कोपी कर सकते हैं प्रिंटिंग या फिर कोपी कमांड दे रखिए उसको स्टोप कराना है उसको स्टोप करा सकते हैं आप ब्लैक के लिए ब्लैक के लिए करें और कलर के लिए कलर बटन दबा दें इसके अलावा इसका काफी अच्छा इंटरफेस है दे जाएगा अब इसमें पोर्ट की बात करें हम मैं तो में दिखाता हूँ यहां पे इसमें सिरफ दो ही पोर्ट होते हैं एक तो हमारा USB कनेक्टिंग के लिए यह वाइफाई नहीं है वाइफाई लेंगे तो आपका दो से तिन जार उपर महेंगा पड़ेगा यहां पे आप फरंट में इसका पेपर आउट का है अब आप देखोगे कि पेपर तो भार गिरेंगे नहीं भार नहीं गिरेंगे इसको आप स्लाइड करके भार बढ़ा सकते हैं तो पेपर भार नहीं गिरेंगे ट्रे का साइज इंकिरी हो जाता है इसमें आप PVC कार्ड भी प्रिंट करा स सकते हैं वह हम प्रिंट करके बताएंगे आपको कि PVC कार्ड इसमें वाक्य में प्रिंट होते हैं या नहीं होते हैं आप इसकी इंपूट ट्रे के अंदर इसके अंदर आप एक बार में 100 पेपर रख सकते हैं पहले तो मैं टेप रिमूव करता हूं यहां पे हम देखेंगे में मेंม Idaho के वह वता हैं अब कलर डालनी के लिए बताता हूं में आपको सबसे पहले तो आपने इसका मुध खोल लेना है यह अंदर कैंड खालना में यह जो की चलेगा इधर इसमें यहां पर यृडर्ज ऐम लिनंय और यह देखर लिखिए हूई कि आपने इस वाले सुई होने यज्वार्त वी टालना है दीनों कलर की बोटल थो हमने इसमें उडेल देनी है और लैपट साइड में आपको कंटेनर मिलेगा बोटल ब्लाइक य यदो कि लिए किस परकार डालें यह वह मैं भी बता हुआ और यह सारी बोटल इसमाइड पेद आपystने प्रिंट निकाल सकते हैं यहां पे आप 6,000 6,000 pages color के और 7,000 pages black के निकाल सकते हैं एक बार container full करने के बाद एक बार यह सारी bottle full उडेलने के बाद पहले तो मैं इसके सारे tape, vape, सारे कपड़े निकाल लेता हूँ फिर हम इसमें ink fill करेंगे और फिर देखते हैं इसकी print quality कैसे आती है इसमें यहां पे pipeline बिचाए गई है यहां पे, यह चार pipe है जिनके थूरू cartridge तक इंक पोशती है यहां पे cartridge हैं दो cartridge हैं, पहले तो हमने cartridge set करनी है, cartridge किस परकार लगाएंगे, थोड़ा सा देखना सावधानी से, क्योंकि यदि हम गलत तरीके से ठूसेंगे, तो हमारा carriage तूट सकता है, damage हो सकता है और हमारे printer का सकता ना सुझाएगा ना है printer का इन cartridge के, यह सारे हमने जो safety लगाई हुई है सारी tapes, remove कर लेनी है पहले तो, हम इन tapes को आराम से remove कर देंगे दोनों साइड की tapes अटा देंगे, पीछे हमारे जो connection की भी और जो head जहां से ink निकलती है वो भी अटा लेगे, ठीक है, finish होने के बाद, अब जो black वाली cartridge है, उसको black वाले slot में लगाएंगे, और color वाली है ये वाली cartridge है, ये black cartridge है और इसको हम black वाले point के अंदर insert करा देते हैं अपने cartridge को एकदम जिस हिसाब से लगनी उस हिसाब से सीधा इसके अंदर सामने की side में लड़ाएं और छोड़ दें, ये नीचे automatic set हो जाएगी इसी परकार दूसरी cartridge को color वाले को color वाले में लगा दे और ढकन को बन करके उपर दो बटन दिये गए हैं इनको दोनों को प्रैस करते हैं तो ये cartridge हमारे lock हो जाएंगे यापर तो पहले black container को fill करेंगे इसके लिए उपर से इसका ढकन आराम से निकाल लें और फटा फट देखे हम किस परकार से fill करते हैं इसको खौल लेंगे खौलने के बाद किस परकार से हम इंक उडेल लेंगे इसके अंदर बड़ी safety से सावधानी से उडेलने हैं कई प्रिंटर पे ना भिखर जाए सावधानी बरते हुए भी जेखो यहां पर थोड़ी सी इंक गिर गई बहुत ज़्यादा सावधानी बरती उसके बावजूद भी थोड़ी सी इंक के प्रिंटर पे गिरी गई तो इसको साफ कर लेते हैं कोटन ले लेंगे या एक साफ सोटा सा कागज का टुकड़ा इसको साफ कर लेते हैं तो वापस से इसके अंदर इसकी डाट इसके कान में वापस ठोक देंगे इसके मुह में और उपर से डखकन को क्लोज कर देंगे अब कलर का नंबर आता है कलर को बारी बार इस ओपन करेंगे सबसे पहले तो हम ये कैन को लेते हैं क्या नाम है इसका कैन कलर है क्या है इसको डालेंगे इसमें पटाफ़ यहाँ पे आप 6,000 पेजिस कलर के और 7,000 पेजिस बलैक के निकाल सकते हैं एक बार container full करने के बाद एक बार ये सारी bottle full उडेलने के बाद फिर ये magenta color यूज़ करेंगे magenta को fill करा देंगे और इसके तुरंट बाद हम वापस से yellow color को भी इसमें fill करा देते हैं अब इतने pages में हमारी print cost यहनि कि पर page cost कितने पड़ेगी तो यदि ये bottle's हम color की भार से purchase करते हैं तो ये लग वो बारा सो से साड़े बारा सो के करीब की आती है और हम pages की बात करें 6000 पेज कलर के निकाल रहा है और 7000 पेज black and white के निकाल रहा है तो सिर्फ color कलर के बताता हूँ मैं कुछ से अगर कीमत कम करें इसमे black का हम 200-300 पर अलग निकाल दें तो लग बग 15-20 पैसे पर page cost पड़ती है यहाँ पर देखो के अभी ये पूरा level दिखा रहा है सारे टैंक हमारे फुल हो चुके है color के भी black के भी और अभी पाइप line के अंदर पानी नहीं आया पानी कह रहा हूं sorry इंक नहीं आई है रहना वो अभी नहीं आएगी पहले इसको connect करेंगे connect करेंगे तो यह automatic read करेगा इसको फिलाल मैं यहां से अभी तो बंद करता हूं और ले जाकर करके अपने system में attach कर लेता हूं फिर इसके बाद हम इसको दिखाएंगे कैसे यह pipeline फूल हो जाती है तो हम ले आये इसको अपने system के पास अपने table पे रख लिए हमने और मैंने रखा तो देखो आप पिछे से बच्चे आके इसके उपर designing कर गे बना गए इसके उपर और मैंने पावर केबल भी इसकी connect कर दिया अंदर देखो गे वह switchboard दिखाई देरा आपको बीच्छे जो प्लाइबोड कटा हुआ वहां पर मैंने इसको connect कर दिया ओन कर देंगे इसको और यह जो ड्रॉइंग कर रिए बच्चे ने देखो स्वास्तिक बनाया काफी अच्छा स्वास्तिक बनाया कोई भी नई चीज हम पर्जेज करते हैं तो ऐसा होना चाहिए शुब होता है तो फट से पावर को ओन कर लेते अंदर से switch को और printer के भी हम यहां से पावर ओन करा देंगे अब इस गुंगट को भी अटाई देते हैं अच्छा नहीं लग रहा है थोड़ा सा ओर स्मूथ लगेगा रेकिन कुछ एक की बहुत ही अच्छी आदत होती है कि चीजें नई लेने के बाद पन्या नहीं अटती है उसके बाद है ना पन्या तो हटाते नहीं यह यह पन्या हटाने के लिए दी गई होती है हटा लिया करो इनको अच्छा लगता है तो इसने कुछ समय लिया आप देख रहे हैं यहां पर अब यह प्रिंटर हमारा रेडी हो चुका है अब इसकी एक सैटिंग और बची है क्योंकि अभी इसको आप ओपन करके देखो गे तो इसके अं अधानिया बता देता हूं जब भी आप कोई इंक टैंक प्रिंटर खरीते हैं या फिर इंक जैट प्रिंटर खरीते हैं जिसमें लिक्विड इंक कार्ट्रेज पर हैट से संबन्दित होता है उसके अंदर आपको डेली एक प्रिंट आउट या एक फोटो कोपी निकालनी ज से क्या होगा हमारे जो हैड है वो ब्लोक नहीं होगे क्योंकि सबसे ज़्यादा maisor problem यही आती है कि प्रिंट नहीं कालने के स्थीति में इंक शूक जाती है है या फिर ये प्रिंट नहीं करता है तो इसलिए आप चाहें कि आपके प्रिंटर के लाइफ जयादा हो तो उसमे पर डे या एक दिन के बाद एक दिन तो प्रिंटर अवश्य निकाल लें इसके अलावा इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है स्मूद चलेगा ना ज्यादा मैंटिनेंस है ना यह खराब होता है हां लाइट वगर आपकी खराब होगी फाल्ट हो गया तो अलग परिशा यहां परखे क्या है फालाइन करताएं परकार उसके अंदर इसम परकार से रख देते हैं इसमें मैंने बताया आप एक बारमें हंड़ड पेपर यहां पर रख सकते हैं अब कंपनी कहती है कि आप इसमें पेपर 160, 160 GSM तक के पेपर यानि की मोटे पेपर यूज कर सकते हैं लेकिन मैंने इसको देखा था चलती हुए इसमें आप 300 GSM पेपर तक भी यूज कर सकते हैं आराम से उस पेपर को भी उठा लेता है इसके अलावा इतने मोटे पेपर उठाने की कैपैसिटी सिर्फ ब्रोदर के प्रिंटर में ब्रोदर T220 के अंदर वो प्रिंटर भी काफी बैटर प्रिंटर है इसी प्राइज में पढ़ता है मैं लेने गया था लेकिन वो फिलाल अवलेबल नहीं था स्कॉप के उपर इसलिए मैंने कैनन का प्रिंटर लिया और फोटो कोपी के लिए यहां पे आप गलास के उपर कागज रखेंगे और लेफ्ट साइड में जो पेपर का टोप होता है वो लेफ्ट साइड में करके रखेंगे आपने फोटो कोपी करनी है तो लेकिन अभी ये photocopy नहीं करेगा क्योंकि अभी printer ready नहीं हुआ है तो इसको ready करते हैं printer को नए printer को ready करने के लिए instruction भी दी होई थे हम black वाले को पहले press कर देंगे तो यहां पे ये ready होने लगेगा क्योंकि अभी color वहां तक पहुचा नहीं था न हमारी pipeline थी सारी खाली पड़ी हुई थी तो अब वो pipeline भरेंगी यह यहां 5-6 minute ले सकता है आपका ready होने में तो 5-6 minute में यह बिल्कुल ready हो जाएगा सारी pipeline फुल हो जाएंगी और आप इसमें print करने के लिए या copy करने के लिए तयार हो जाएंगे तो यह complete process हो चुका है अब मैं आपको open करके दिखाता हूं कि जो हमारी pipeline थी वो भरी के नहीं भरी है देखो यहां पर very good पूरी की पूरी शारी चारो pipeline फुल हो चुकी है color से अब एक print लेके देखते हैं फटा फट जो मैंने अभी note रखा था उसके हम copy करके दिखाते हैं यहां पर सिद्धा हम color वाले पर प्रेस करेंगे तो यह देखो यहां पर फट से इसने paper को लेना शुरू कर दिया और printer अब यहां से paper हमारा out होगा वो देखो paper यहां पर आ रहा है भार आने लग रहा है और यह देखो यहां पर color quality देखो आप इसको match करके के देखो मैं दोनों notes को मिला के दिखाता हूं copy को और इसको उसमें थोड़ी सी signing नहीं है क्योंकि हमारे डल पेपर था और यह note थोड़ा सा अधर रखावा है इसलिए इसमें signing आपको ज्यादा नजर आ रही होगी है लेकिन color में बेलकुल कोई फरक नहीं है बहुत अच्छ से लेकर के और प्रिंट देने तक complete मैंने प्रोसेस बताया इसकी सारी installation बताये कैसे हम इसको install करेंगे बिलकुल आशान है install करना कोई ज़्यादा assembling नहीं इसके अंदर सिर्फ ink fill करानी है और जितना आसान इसकी installation थी उतनी ही आसान इसमें printing करना और scan करना है तो अब यह printer क्या perform देता है कैसा print करता है यह मैं यूज करूंगा इसको और यूज करने के बाद कुछ समय इसके result और इसकी performance आपको दिखाऊंगा इसी परकार और भी अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे मैं कमें से मता है मारे वीडियो को जादा है जादा हम दोस्तों में शेयर करें में लाइक करें और ये दिन नए है आप में चल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें